शहनाज का हमेशा ही उनके को स्टार्स के साथ नाम जोड़ दिया जाता है, यहाँ तक कि बनाने वाले हैशटैग भी बना देते हैं। ऐसा ही कुछ इस बार भी करने की कोशिश की गई जब एल्विश और शहनाज का रील वीडियो सामने आया धूप लगदी सॉन्ग पर। लेकिन elvish yadav ने दिया है ऐसे लोगों को करारा जवाब और बताई है अपने रिश्ते की हकीकत। क्या कुछ खास है, पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। shehnaaz Gill यूं तो बहुत सारा काम कर चुकी हैं। गाइस, हम आपको बता दें कि बिग बॉस में आने से पहले भी उन्होंने बहुत सारा काम किया है Punjab इंडस्ट्री में। ये बात अलग है कि तब तक उनकी पहचान सिर्फ और सिर्फ Punjab इंडस्ट्री तक ही थी। बिग बॉस 13 में आने के बाद उन्हें देश ही नहीं विदेशों से भी प्यार मिलने लगा और विदेशों में भी उनके फैंस हैं और उनकी पहचान अब देश के साथ साथ बाहरी मुल्कों में भी है। तो अब वो बॉलीवुड में भी काम कर रही हैं, कई सारे एक्टर्स के साथ वो काम कर रही हैं और आगे भी करेंगी। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं ना कि शहनाज के साथ उनके को स्टार्स का नाम हमेशा ही जोड़ते हैं और हमेशा ही उनके नाम का कुछ अलग ही हैशटैग बना दिया जाता है और इस बात को इतना ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है कि शहनाज के प्रोजेक्ट से ज़्यादा उनकी पर्सनल लाइफ पर बात होने लगती है। तो गाइज, ये बातें कहाँ तक सही हैं? ये बात अलग है कि शहनाज ही नहीं बल्कि हर एक्ट्रेस के साथ या एक्टर के साथ ये होता है कि वो अपने को स्टार्स के साथ जब जगह-जगह जाते हैं या फिर प्रमोशंस के लिए जाते हैं तो बहुत सारा टाइम स्पेंड करते हैं और कुछ-कुछ स्टोरीज कुक की जाती है प्रोजेक्ट को हिट करने के लिए भी। ये एक अलग मैटर है, लेकिन शहनाज के साथ बात अलग है। बात उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर होने लग जाती है और अजीब अजीब से हैशटैग बना दिए जाते हैं जो कि बिल्कुल गलत है। इसका सीधा सीधा असर शहनाज के प्रोजेक्ट पर और उनके करियर पर पड़ता है। गाइस, कुछ लोग फन के लिए करते हैं, कुछ लोग अपने आप को फैंस कहते हैं और फैन होने के नाते ऐसी चीज़ें करते हैं। तो ये चीज़ें ना ही होनी चाहिए क्योंकि शहनाज भी इन चीज़ों को पसंद नहीं करती हैं और उनके को स्टार्स को भी ये चीज़ें पसंद नहीं है। जैसे एल्विश के साथ shehnaaz Gill का एक रील वीडियो आया धूप लग दी, दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री बहुत अच्छी थी। क्यों की क्यों थी अच्छी? क्योंकि दोनों ही बहुत अच्छे एक्टर हैं भाई। उनका ये काम है कि उन्हें जिसके साथ भी काम करना है उनके साथ उन्हें अपना 100% देना है, अच्छी केमिस्ट्री दिखानी है ताकि वो एक रील कपल के साथ साथ रियल कपल भी लगे, ऑन स्क्रीन लगे। लेकिन लोग इस बात को भी ना गलत वे में लेकर चले गए और शहनाज के साथ elvish yadav का नाम जोड़ने लगे।
और elvish yadav तो कई बार अपने इंटरव्यूज़ में बता चुके हैं, व्लॉग में भी कह चुके हैं कि उनकी एक गर्लफ्रेंड है जो कि Punjab में रहती है। वो कोई नॉन फेस नहीं है, वो सोशल मीडिया पर भी नहीं है, उसे कोई नहीं जानता, लेकिन हाँ वो बहुत जल्द उनका फेस रिवील करेंगे। तो बहुत सारे लोगों ने तो उस गर्लफ्रेंड का नाम शहनाज बता दिया है। जी हाँ गाइस, बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि एल्विश जिस गर्लफ्रेंड की बात करते हैं, जिस Punjab वाली गर्लफ्रेंड की बात करते हैं, वो कोई और नहीं शहनाज ही है। तो गाइज ये सारी की सारी बातें सिर्फ और सिर्फ कुक की गई हैं। न जाने कि कौन है जो इस तरह की मनगढ़ंत बातें फैलाते हैं। और ये बातें जब एल्विश तक पहुंची तो एल्विश ने अपने ब्लॉग में आकर इन बातों का खंडन किया है और साफ तौर पर ये बताया है कि शहनाज उनकी गर्लफ्रेंड नहीं है और वो जिस Punjab वाली गर्लफ्रेंड की बात करते हैं वो बिल्कुल भी शहनाज नहीं है। भाई ऐसी बातें ना किया करो। अभी तो सिर्फ एक रील वीडियो आया है जिस पर इन दोनों ने काम किया है, आगे इन दोनों के और भी कई सारे प्रोजेक्ट आएंगे क्योंकि दोनों बड़े क्यूट से लगते हैं यार और इनकी ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री ना फैंस बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो पसंद करते हैं तो बस इंजॉय कीजिए, आगे आएंगे बहुत सारे प्रोजेक्ट। शहनाज भी आगे कई सारे और एक्टर्स के साथ काम करेंगी, एल्विश भी अपनी लाइफ में बहुत सारे लोगों के साथ आगे काम करेंगे। तो बस यार हैशटैग वगैरह बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये लोग काम कर रहे हैं, ये एक्टर एक्ट्रेसेस हैं, तो इसी तरह से इनकी केमिस्ट्री सभी के साथ अच्छी लगेगी। तो बस काम पर फोकस कीजिए और शहनाज को सपोर्ट कीजिए। वेल गाइस, क्या कहना चाहेंगे आप इस पर कमेंट में आकर ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thanks for watching guys.